ये कहानी है लक्ष्मी की, जो सेठ बलदेव साहनी के घर की लक्ष्मी थी। लक्ष्मी के तीन भाई थे जो गांव के शाहूकार थे। तीनों के तीनों हट्ठे कट्ठे और तंदुरुस्त थे और लक्ष्मी अपने तीनों भाइयों की जान थी। जब लक्ष्मी अठारह वर्ष की हुई तो सेठ जी ने लक्ष्मी के विवाह के लिए घर में पंडित जी को बुलाया। पंडित जी, जजमान, लक्ष्मी बिटिया की कुंडली जिस युवक से मिल रही है वह एक बहुत ही साधारण परिवार का है।
अरे उससे क्या फर्क पड़ता है, हम तो अपने बेटी को अपने घर पर ही रखने वाले हैं, हमें तो घर जमाई चाहिए। लेकिन जजमान, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ संभव है, ये युवक घर जमाई नहीं बनेगा। पंडित जी, आप शादी की बात आगे बढ़ाइए। कुछ महीनों में लक्ष्मी की शादी एक बहुत ही साधारण युवक विमल से हुई। दोनों की अच्छी बन रही थी और विमल की मां सरिता भी बहुत खुश थी। एक दिन सोते वक्त लक्ष्मी ने विमल से बात की।
सुनो जी, ना इस घर में सोफा है और ना ही गद्देदार पलंग और ना ही टीवी। आप मेरे साथ मेरे पापा के घर चलिए ना, वहाँ सब कुछ है।
नहीं लक्ष्मी, अब यही तुम्हारा घर है, तुम्हें इसी घर में रहने की आदत डालनी होगी।
उस दिन के बाद लक्ष्मी हर छोटी छोटी सी बात के लिए विमल से झगड़ा किया करती। उनके बीच बात इतनी बिगड़ गई कि अब लक्ष्मी कभी बेलन तो कभी बर्तन फेंक फेंक कर विमल को मारती।
विमल बेटा, ये क्या है, तुम दोनों ऐसे लड़ क्यों रहे हो?
माँ ये रट लगाए बैठी है कि मैं भी इसके साथ इसके बाप के घर में जाकर रहूं, घर जमाई बनकर, भला मैं ये कैसे कर सकता हूँ, और इसीलिए हमारी रोज अंबड़ होती है।
एक काम कर, तू उसे अच्छे से समझा कि अब यही उसका घर है।
अगले दिन फिर से लक्ष्मी विमल को अपने साथ घर चलने के लिए जोर डालने लगी।
आप मेरे साथ मेरे घर चलिए, आपको यहाँ गरीबों की तरह जीने की कोई जरूरत नहीं है, मेरे पापा के पास सब कुछ है।
मैंने तुम्हें कितनी बार बोला है मैं घर जमाई नहीं बनना चाहता हूँ।
अगर आप खुद से मेरे साथ घर नहीं चलेंगे तो मैं मेरे भाइयों से बोलकर आपको जबरदस्ती यहाँ से उठवा लूंगी।
बहू की ये बात सुनकर सरिता को अपने बेटे की चिंता सताने लगी।
इसके तीनों भाई तो इतने शक्तिशाली है, मेरे बेटे का क्या हाल होगा, ये मैंने क्या कर दिया। इससे अच्छा तो किसी गरीब की बेटी से शादी करवा दी होती, कम से कम कोई आफत तो नहीं आती। अब सिर्फ बाबा जी ही मेरी मदद कर सकते हैं। सरिता बहुत दूर एक बाबा जी के पास गई और उन्हें अपनी पूरी दुख भरी दास्तान बताई। अब आप ही बताइए बाबा जी, मैं अपने बेटे को बचाने के लिए क्या कर सकती हूँ?
ये ताकतवर इंसान ऐसे ही होते हैं, हमेशा निर्बल को दबाना चाहते हैं। अब सिर्फ गुफा में रहने वाली डायन ही तुम्हारी मदद कर सकती है, सिर्फ वही तुम्हें ताकतवर बना सकती है जिससे तुम अपने बेटे को बचा सकती हो। वो उत्तरी दिशा में मिलेगी, लेकिन उससे मिलने से तुम्हारे प्राण भी संकट में आ सकते हैं।
अपने बेटे की जान बचाने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ।
सरिता उत्तरी दिशा में निकल पड़ी और गुफा तक पहुंचते पहुंचते उसे रात हो गई। कोई है यहाँ?
क्या आज एक इंसान खुद यहाँ चलकर आया है, वो भी मेरा खाना बनने। मैं आपसे मिलने आया हूँ। मिलने? मुझसे? वो भी खुद चलकर? बताओ बताओ क्या बात है।
सरिता ने डायन को अपनी शुरू से कहानी सुनाई। फिर डायन बोली,
तुम्हें मेरा श्राप अपने ऊपर लेना होगा, जिससे मेरी सारी शक्तियां तुम में आ जाएंगी, तब मैं आज़ाद हो जाऊंगी और फिर तुम डायन बनकर यही इस गुफा में रहोगी और ना ही सूरज की रोशनी में बाहर निकल सकोगी, क्योंकि डायन की शक्तियां सिर्फ रात में ही काम करती है। क्या तुम्हें ये मंजूर है? विमल को बचाने के लिए अगर मुझे डायन भी बनना पड़े तो मंजूर है।
डायन ने कुछ जादू किया और डायन की सारी शक्तियां सरिता में चलती गई और अब डायन आजाद होकर एक औरत बन गई और सरिता डायन बन गई थी। यहाँ पूरा दिन हो गया था। विमल ने गांव में जाकर अपनी मां को ढूंढा, लेकिन मां कहीं नहीं मिली। रात को वो घर पहुंचा तो फिर लक्ष्मी उस पर भड़क गई। ये सब सरिता अपनी शक्तियों से देख रही थी और फिर सरिता डायन के रूप में वहां पहुंची। सरिता को डायन के रूप में देखकर उसके पैरों से मनो जमीन खिसक गई। सरिता जोर जोर से हंसने लगी। अब जैसे तैसे रात को लक्ष्मी सो गई और सुबह होते ही, तू कहाँ है माँ, तू कहाँ चली गई मुझे छोड़कर? सरिता, बेटा विमल मैं यही हूँ तेरे पास, लेकिन इस डायन के रूप में। ये सब सुनकर विमल बहुत डर जाता है। डर मत बेटा, मुझसे तेरा दुख देखा नहीं जा रहा था, इसलिए मुझे ये सब करना पड़ा। ये सब पीछे खड़ी लक्ष्मी सुन रही थी। तभी सरिता ने उसे देख लिया और अपनी शक्तियों से दीवार पर लटका दिया और लक्ष्मी से बोली, सरिता जा रही हूँ, लेकिन एक बात समझ ले, मेरे बेटे को परेशान करने की भी तूने या तेरे घर वालों ने सोची तो मैं वो फिर आ जाऊंगी। लक्ष्मी, जी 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 माँ जी, अब मैं इन्हें कभी नहीं परेशान करूंगी, ये जैसा बोलेंगे मैं वैसा ही करूंगी। तभी तो कहते हैं माँ से बढ़कर इस दुनिया में कुछ नहीं। माँ एक वरदान है जो अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकती है। दोस्तों हमें उम्मीद है कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही और भी।